हेलो बच्चों, I am Rashmi your maths teacher. तो हमारी डेट शीट एग्जाम की टर्म टू के एग्जाम की डेट शीट हमारी अनाउंस हो गई है। तो ये एग्जाम आपके लगभग एक महीना चलने वाले 26 अप्रैल से आपके स्टार्ट होंगे, जो कि ट्वेंटी फोर्थ मई को खत्म होंगे। तो लगभग एक महीना एग्जाम चलने वाले हैं और सारे ही पेपर में आपको बहुत अच्छे से ब्रेक दिया है। ये नहीं है कि एक पेपर के बाद तुरंत दूसरा हो गया है। तो आप यहाँ पे डेट शीट को देख लेते हैं पहले। तो एग्जाम आपके ट्वेंटी सिक्स अप्रैल को स्टार्ट हो रहे हैं। तो फर्स्ट इस जो आपका एग्जाम है वो ट्वेंटी सिक्स को है। टाइमिंग आपका टेन थर्टी टू ट्वेल्व थर्टी है, ठीक है। इसमें से पेंटिंग का पेपर ये एक घंटे का होगा, बाकी ये सारे पेपर आपके टेन थर्टी ट्वेल्व थर्टी यानी कि दो घंटे होंगे। फिर उसके बाद जो हमारा मेन एग्जाम है वो है हमारा यहाँ पे ट्वेंटी सेवेंथ अप्रैल को। तो ट्वेंटी सेवेंथ अप्रैल को आप सबके यहाँ पर इंग्लिश का पेपर है, तो ये इसको हम यहाँ पे सर्कल कर देते हैं, ठीक है। तो ये इंग्लिश का पेपर सभी बच्चों के हैं। तो मेन एग्जाम जिनके ये सब्जेक्ट नहीं है वो ट्वेंटी सेवन से स्टार्ट हो रहे हैं। फिर ट्वेंटी एट को ये आपके इनमें से जिसका भी जो भी एग्जाम है वो आप यहाँ पे देख लेना, मैं आपको मेन मेन बता रही हूँ, ठीक है। फिर उसके बाद सेकंड मई को ट्वेंटी सेवन के बाद में सीधा सेकंड मई को पेपर है होम साइंस का, ठीक है। फिर उसके बाद आपका यहाँ पे फोर्थ मई को ये म्यूजिक का है, ये जो भी आपका एग्जाम हो उसमें आप देख लेना। मेन मेन अगर, अगर आगे हम देखें तो ट्वेंटी सेवन को अप्रैल का है और उसके बाद फिफ्थ मई को, फिफ्थ मई को आपका यहाँ पर किसका पेपर है, मैथ्स का पेपर है। तो ये इंग्लिश के बाद आपको कितना सारा गैप यहाँ पे मिल रहा है, ट्वेंटी सेवन के बाद में सीधा आपका फिफ्थ मई को पेपर है। तो आप बहुत अच्छे से अपनी प्रिपरेशन को यहाँ पर कर सकते हो। फिर सिक्स्थ मई को आपका ये लैंग्वेज वाला पेपर है। फिर आपका यहाँ पर सेवेंथ मई को है संस्कृत का पेपर। तो बहुत से बच्चों के पास संस्कृत भी होती है, तो ये संस्कृत का पेपर, तो इसमें भी आपको संस्कृत इतनी टफ नहीं होती, एक दिन का गैप है यहाँ पर, तो आप आराम से कर लोगे। फिर उसके बाद सेवन के बाद सीधा टेंथ को है आपका यहाँ पर साइंस का पेपर है। तो जिनके संस्कृत नहीं है उनको तो पूरा यहाँ पर चार दिन एक्स्ट्रा मिल, चार दिन मिल रहे हैं इसको पढ़ने के लिए। फिर ट्वेल्थ मई को आपका अगेन ये आपके रीजनल लैंग्वेज का है। फिर उसके बाद यहाँ पे ये एलिमेंट्री का, और उसके बाद फोर्टीन्थ मई को आपका यहाँ पर एसएसटी यानी सोशल साइंस का पेपर है, है ना। तो इसमें भी कितना सारा गैप, ये टेंथ को है, उसके बाद ये सीधा आपका फोर्टीन को, तो यहाँ पर भी आपको तीन दिन का गैप मिल रहा है। फिर आपका सेवनटीन्थ मई को ये सारा आपका यहाँ पे पेपर है। और लास्ट अगर आप यहाँ पे देखो तो फिर एटीन्थ मई को हमारा यहाँ पर किसका पेपर है, हिंदी का। तो हिंदी का पेपर है एग्जाम का, तो आपका फोर्टीन के बाद सीधा एटीन, तो यहाँ पर भी आपको अच्छा खासा गैप मिल रहा है। फिर ट्वेंटी फर्स्ट को ये सारे आपके फ्रेंच है, ये सारी लैंग्वेज के पेपर हैं। फिर उसके बाद आपका ये आपके ये पेपर हो गया, ये एक एक घंटे के पेपर है, ठीक है। फिर उसके बाद जिसका भी कंप्यूटर एप्लीकेशन है उसका ट्वेंटी थर्ड मई को, या जिसका आईटी का है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का, वो उसका ट्वेंटी फोर को। जिनके ये नहीं है उनके तो एटीन मई को ही यहाँ पर खत्म हो जाएंगे, ठीक है। जिनके ये हैं उनके यहाँ पर ट्वेंटी थर्ड और ट्वेंटी फोर्थ को भी पेपर है। तो मेन मेन डेट की अगर हम यहाँ पे बात करते हैं, मेन एग्जाम हमारे अगर बात करते हैं, तो ये ट्वेंटी को आपका इंग्लिश का है, फिफ्थ मई को आपका मैथ्स का है, बहुत सारा गैप है यहाँ पर। फिर संस्कृत में आपका यहाँ पर एक दिन का गैप है यहाँ पर। फिर अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो यहाँ पर आप सेवेंथ को पेपर देके आओगे, सेवेंथ को भी पढ़ सकते हो, तो हम इसको थ्री डेज का यहाँ पर गैप मानते हैं। सेवन को एग्जाम देकर आगे इलेवन थर्टी, ट्वेल्व थर्टी और उसके बाद ट्वेल्व थर्टी से पढ़ोगे तो सेवन को भी पढ़ सकते हो, एट को भी पढ़ सकते हो, नाइन को भी पढ़ सकते हो। फिर उसके बाद टेन के बाद फोर्टीन को एसएसटी का और एटीन को आपका हिंदी का। ये छह सब्जेक्ट मेन है जो मैंने यहाँ पर लिख दिए। तो आप इसको नोट डाउन कर लो और अपनी स्ट्रैटेजी बना लो कि कैसे हमें इन गैप के अंदर कैसे कैसे कितने चैप्टर्स को डिवाइड करना है, कैसे एक बार सिलेबस करके फिर फटाफट से कितनी बार रिवाइज करने के लिए हमें टाइम चाहिए, तो वो सारा अब आप यहाँ पे अपना टाइम टेबल यहाँ पे खुद से बना लो, क्योंकि डेट शीट आ गई और गैप बहुत ज्यादा है। तो बहुत खुशी की बात है कि आप गैप आपके पास इतना सारा है कि आप अच्छे से आप यहाँ पे एक एक चीज को रिवाइज कर सकते हो, दो दो तीन तीन बार आप अपने सिलेबस को रिवाइज कर सकते हो। So all the best for your term two exam. Exam आपका सब्जेक्टिव होने वाला है। Thank you.